आप सब कैसे हो? आज क्लास इलेवेंथ का history चैप्टर नंबर टेन जिसका नाम है मूल निवासियों का विस्थापन, इसका पार्ट नंबर टू है। पार्ट नंबर वन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखे है, जो भी स्टूडेंट पार्ट नंबर वन नहीं देखा पहले उसे देखे। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों मूल निवासियों का विस्थापन का पार्ट नंबर टू का। सबसे इंपॉर्टेंट जो पहला क्वेश्चन बच्चों गिवन है, नोटिव, इंग्लिश वर्ड नोटिव है बच्चों, हिंदी में इसको बोलते हैं मूलवासी या मूल निवासी कौन होते थे। ध्यान रखना बच्चों, दोनों वर्ड में से कोई भी वर्ड आ सकता है पेपर में। क्वेश्चन है नोटिव या मूलवासी या मूल निवासी भी हो सकता है बच्चों, कौन होते थे? तो ध्यान रखना इसका आंसर, वे लोग जो जहां पैदा हुए थे। ध्यान रखना बच्चों, वे लोग जहां पे वो क्या होते पैदा हुए थे और उसी स्थान पे लंबे समय तक रहते आ रहे हैं, उसी को बोलते हैं बच्चों नोटिव। दो नंबर के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों क्वेश्चन, इसका आंसर ध्यान से समझना है। वे लोग जो जहाँ पे पैदा हुए हैं, जहाँ पे उनका जन्म हुआ है, उसी स्थान पे लंबे समय पे लंबे समय से रहते आ रहे हैं, उसी को बोलते हैं बच्चों मूलवासी या मूल निवासी या इंग्लिश वर्ड बोलते हैं बच्चों नोटिव। अगर बच्चों आपको समझने में किसी भी प्रकार का आपको डाउट हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में उसे जरूर लिखे। अब हम लोग स्टार्ट करें बच्चों question number two. Question number two में बच्चों गिवन है, साम्राज्यवाद से क्या आप समझते हो? इसका आंसर ध्यान समझना है। साम्राज्यवाद वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोई देश, ध्यान रखना बच्चों, जिसके द्वारा कोई देश अपनी सीमाओं से बाहर, जो भी उसका सीमा है उस सीमा से बाहर किसी क्षेत्र के आर्थिक, ध्यान रखना बच्चों, किसी क्षेत्र के आर्थिक तथा राजनीतिक पे अपना क्या करता है, नियंत्रण स्थापित करता है, उसी को बोलते हैं बच्चों साम्राज्यवाद। ध्यान रखें, लेकिन अपने सीमा से बाहर। साम्राज्यवाद वह प्रक्रिया है जिसमें कोई भी देश हो सकता है अपनी सीमा से बाहर। ध्यान रखना बच्चों, इंपॉर्टेंट की पॉइंट है कि वह सीमा से बाहर, अपने क्षेत्र से बाहर आर्थिक तथा राजनीतिक पे अपना क्या करता है, नियंत्रित स्थापित करता है या नियंत्रण स्थापित करता है, उसी को बोलते हैं बच्चों साम्राज्यवाद। थर्ड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, साम्राज्यवाद को बढ़ावा देने वाले देश कौन कौन से है? तो ध्यान रखना बच्चों, पहला जो देश है ब्रिटेन है, दूसरा जो देश है पुर्तगाल है, तीसरा जो देश है क्या है, डच है, और इसको हॉलैंड भी बोल सकते हो बच्चों, क्या है, हॉलैंड। और चौथा देश ध्यान रखना है फ्रांस है, और पांचवा देश क्या है, स्पेन है। ध्यान रखना बच्चों, साम्राज्यवाद को जो बढ़ावा देने वाला जो देश है, पहला नाम है ब्रिटेन, ध्यान रखना, दूसरा पुर्तगाल, तीसरा डच, इसको हॉलैंड बोलते हैं, और चौथा फ्रांस, और पांचवा क्या बच्चों, स्पेन है। ध्यान रखना है जो साम्राज्यवाद को क्या करते हैं, बढ़ावा देते हैं। चौथा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, कैनबरा। कैनबरा जो अभी के समय में क्या है, राजधानी है ऑस्ट्रेलिया की। क्वेश्चन है कैनबरा के बारे में बच्चों, ध्यान से समझना। 1911 में ऑस्ट्रेलिया की राजधानी ध्यान विट गोल्ड, क्या है, वूल विट गोल्ड बनाने का सुझाव दिया। ध्यान रखो बच्चों, 1911 में ऑस्ट्रेलिया की राजधानी बुलविट गोल्ड बनाने का सुझाव दिया। क्या दिया बच्चों? बनाने का सुझाव दिया। कहाँ पे राजधानी ऑस्ट्रेलिया की? तो वुलविट गोल्ड बनाने का सुझाव दिया। अंततः उसका नाम कैनबरा रखा गया। बाद में उसी का नाम क्या रखा बच्चों? कैनबरा। शुरुआत में तो उसका नाम था बुलविट गोल्ड, बाद में उसका नाम रखा गया बच्चों कैनबरा रखा गया, जो क्या था, एक स्थानीय शब्द कैनबरा से निकला था। जो स्थानीय शब्द किससे निकला था? कैनबरा से बना था, और जिसका अर्थ होता है सभी स्थल। ध्यान रखो बच्चों, इसका जो अर्थ होता है क्या था? सभी स्थल। और डेट को ध्यान रखना, 1911 में सुझाव दिया था और ऑस्ट्रेलिया की राजधानी रखने का, ऑस्ट्रेलिया का राजधानी रखने का सुझाव जो दिया था उस नाम क्या था बच्चों? बुलविट गोल्ड था। बाद में उसका नाम रखा बच्चों कैनबरा। कैनबरा जो शब्द है एक स्थानीय शब्द कैनबरा से निकलता था, उसका जो अर्थ होता था सभी स्थल। अगर बच्चों आपको समझने में किसी भी प्रकार का आपको डाउट हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे question number fifth. Question number fifth में बच्चों लिखा हुआ है कॉलोनी, जिसको बोलते हैं बच्चों उपनिवेश। ध्यान रखना है, सत्रहवीं सदी में यूरोप, सत्रहवीं सदी में यूरोपीय लोग, ध्यान रखना बच्चों, सत्रहवीं सदी में यूरोपीय लोग दूसरे महादेशों में अपना प्रवास स्थापित किया, जिसको यूरोपीय, यूरोपीय लोगों की ऐसी बस्तियां, ध्यान रखना बच्चों, यूरोपीय लोगों की ऐसी बस्तियां को कॉलोनी या उपनिवेश कहा जाता था। डेट को ध्यान रखना बच्चों, सत्रहवीं सदी की बात है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, मूल निवासियों का रहन सहन और खान पान कैसा था? ध्यान रखना बच्चों, जो मूल निवासी का रहन सहन और खान पान कैसा था, तो ध्यान से समझना इसको। ये लोग नदी घाटी के साथ साथ बने गांवों में समूह में रहा करते थे। लिखा हुआ ये लोग नदी घाटी के साथ साथ गांवों में समूह बनाकर रहा करते थे। नदी घाटी में तो रहा करते ही थे, साथ साथ गांवों में क्या बनाकर रहते थे? समूह बनाकर रहा करते थे। वे मछली और मांस खाते थे। क्या बोले बच्चों? वे क्या क्या खाते थे? मछली और मांस खाते थे और सब्जियां तथा मक्की उगाते थे। ध्यान रखें बच्चों, सब्जियां तथा क्या क्या उगाते थे? मकई उगाते थे। वे अक्सर मांस की तलाश में, ध्यान रखें बच्चों, जो मूल निवासी थे वे अक्सर मांस की तलाश में लंबी यात्राओं पे जाया करते थे। किसके लिए जाया करते थे बच्चों? मांस के लिए लंबी यात्राओं पे जाया करते थे। मुख्य रूप से इन्हें जंगली भैंसों, ध्यान रखें बच्चों, मुख्य रूप से इन्हें जंगली भैंसों की तलाश रहती थी। किसकी तलाश रहती थी? तो जंगली जो भैंस थी उसी की क्या रहती थी? तलाश रहती थी। जो घास के मैदान में घूमते थे। जो भैंस थे बच्चों कहाँ घूमते थे? घास के मैदान में घूमते थे।
वे घोड़ों स्पेनी आबादकारों से, ध्यान रखना बच्चों, वे घोड़े को स्पेनी आबादकार से खरीदते थे। वे घोड़े को किससे खरीदते थे बच्चों? स्पेनी आबादकार से। आबादकार जो वर्ड है बच्चों व्यापारी के लिए यूज हुआ है, जो क्या करते, घोड़े का जो व्यापार करते उसके बोला गया बच्चों आबादकारी से खरीदते थे। लेकिन वे उतने ही जानवरों को मारते थे जितने उन्हें भोजन के लिए ज़रूरत पड़ती थी। बोलना चाह रहा हूँ जानवर को तो मारते थे लेकिन उतना ही जानवर को मारते थे जितना उनकी ज़रूरत हुआ करती थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स बच्चों पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स को मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर बच्चों की पेपर में बहुत रिपीट होता है। Question number seven, question number seven में बच्चों गिवन है बेम्बू बेल्ट से क्या अभिप्राय है। तो ध्यान रखना रंगीन सीपीओ, क्या है बच्चों? रंगीन सीपीओ एक खाल है को आपस में सील कर, ध्यान रखना बच्चों रंगीन सीपीओ को आपस में सील कर बनाई जाने वाली एक बेल्ट है। क्या बच्चों बोले? रंगीन सीपीओ को आपस में सील कर, रंगीन सीपीओ को आपस में सील कर बनाई जाने वाली एक बेल्ट है। इसे किसी समझौते के बाद स्थानीय कबीलों के बीच क्या करते थे? आदान प्रदान करते थे। इसे किसी समझौते के बाद जो स्थानीय जो कबीले थे उसमें क्या हुआ करते थे बच्चों? आदान प्रदान हुआ करते थे। में बच्चों गिवन है पश्चिमी यूरोप के लोगों को अमेरिका के मूल निवासी को किन कारणों से असभ्य, अंडरलाइन करो बच्चों, किन कारणों से असभ्य प्रतीत हुए, उसको क्या करना है? स्पष्ट करना है। आंसर को बारीकी से समझना और सुनना है। अमेरिका के जो मूल निवासी का रहन सहन, ध्यान रखो बच्चों, अमेरिका के जो मूल निवासी जो लोकल थे वहाँ के, उनका रहन सहन यूरोपीय लोगों से बिल्कुल क्या था? भिन्न था। भिन्न का मतलब यहाँ अलग है। बोलना चाह रहा अमेरिका के जो मूल निवासियों का जो रहन सहन था वह यूरोपीय लोगों से बिल्कुल क्या था? भिन्न का मतलब यहाँ अलग भी लिख सकते हो, दोनों का मीनिंग बच्चों सेम है। और तथा वहाँ के जो मूल निवासी तो शिक्षित नहीं थे, शिक्षित मतलब वहाँ पढ़े लिखे नहीं थे, इसलिए पश्चिमी यूरोप के लोगों के मूल निवासियों को असभ्य प्रतीत होते थे, जिसके कारण से पश्चिमी यूरोप के जो लोगों को मूल निवासी जो थे वो क्या असभ्य प्रतीत होते थे। दो कारण बताया गया बच्चों, एक तो शिक्षित नहीं थे और उनका जो रहन सहन जो मूल निवासी से बिल्कुल क्या था, अलग था। इन्हीं दो कारणों से लोग थे वह मूल निवासी को क्या मानते थे, असभ्य समझते थे। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर, अगर बच्चों आपको समझने में किसी भी प्रकार का डाउट हो रहा तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। अब हम लोग स्टार्ट करें question number nine. Question number nine में लिखा कि अमेरिकियों के लिए फ्रंटियर का क्या मायने था, मतलब बोलना चाह रहा जो अमेरिकियों के लिए फ्रंटियर का क्या मायने था, इसके बारे में क्या करना है, बताना है। आंसर को बारीकी से समझना। अमेरिकियों द्वारा पहले पूरब के क्षेत्र में बसाई गई बस्तियां था। जो अमेरिकी द्वारा जो बसाई गई जो बस्ती था वह पूरब के क्षेत्र में था। किस क्षेत्र में था? पहले पूरब के क्षेत्र में बसाई गई बस्तियां था और पश्चिम के क्षेत्र में उनका कोई भी अधिकार नहीं था। बोलना चाह रहा कि जो बच्चों पूरब वाले एरिया में क्या था, उनका बस्ती था, पश्चिम वाले एरिया में क्या था, उस पर कोई भी उनका अधिकार नहीं था। बाद में यहाँ पे क्या आ गया बच्चों, यूरोपीय लोग आ गए। बाद में यहाँ पे क्या आ गए बच्चों, यूरोपीय लोग आ गए। इसके बाद का कहानी समझते हैं। ध्यान रखना, पहले पूरब के क्षेत्र में बसाई गई बस्ती किसका था, अमेरिकी का था, और पश्चिमी के क्षेत्र में उनका कोई भी अधिकार नहीं था। लेकिन फिर भी वे पश्चिम की ओर बढ़ते गए। क्यों? क्योंकि यूरोपीय लोग जब बच्चों यहाँ पे आ गए तो ये लोग धीरे धीरे क्या कर रहे हैं, जो वहाँ के मूल निवासी थे पश्चिम की तरह क्या खसक रहे थे। वही बात यहाँ बोलना चाह रहा, लेकिन फिर भी वे पश्चिम की ओर बढ़ते गए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जब यूरोपीय लोग बच्चों यहाँ पे आ गए तो धीरे धीरे क्या पश्चिम की तरह खसकने लगे। कौन खसकने लगे? वहाँ के जो मूल निवासी थे, जो अमेरिका के, वो पश्चिम की तरह क्या करें, खसकने लगे। किन कारणों से खसकने लगे? क्योंकि यहाँ पे यूरोपीय लोग आकर बस गए थे। अतः उनके राज की सीमा फ्रंटियर पश्चिमी की ओर खिसकती रहती थी। बोलना चाह रहा है कि धीरे धीरे उसका जो सीमा था वो पश्चिम की ओर क्या करती थी, खसकती रहती थी। डेट को ध्यान रखना है 1892 है क्या बच्चों, 1892, अठारह सौ बानवे तक संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का विस्तार हुआ। उसमें क्या हुआ बच्चों, अठारह सौ बानवे तक जो संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का क्या हुआ, विस्तार हुआ। किसमें विस्तार हुआ? सीमा में विस्तार हो चुका था। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के पूर्व में, ध्यान रखना बच्चों, जैसे ही अगर अमेरिका है तो इसके पूरब वाले इलाके में, पश्चिम वाले पूरब वाले इलाके में क्या है, अटलांटिक महासागर है। पूरब में क्या बच्चों, इधर क्या है, अटलांटिक महासागर है, और इधर में क्या बच्चों, प्रशांत महासागर। इधर क्या प्रशांत महासागर है। तो यही बोलना चाह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के पूरब में क्या है, अटलांटिक महासागर है, और पश्चिम में प्रशांत महासागर होने के कारण अब विस्तार के लिए कोई भी भूमि नहीं था, क्योंकि इधर सागर है महासागर, इधर पूरब में कौन सा अटलांटिक महासागर है, जबकि पश्चिम में क्या बच्चों प्रशांत महासागर है। अब विस्तार होने के लिए कोई भी भूमि नहीं था। वहीं लिखा प्रशांत महासागर होने के कारण अब विस्तार के लिए कोई भी भूमि नहीं बचा, क्योंकि दोनों तरफ क्या आ गया, महासागर आ गया। ध्यान रखना, पूरब की तरफ जो महासागर उनका नाम है अटलांटिक महासागर, जबकि पश्चिम में जो महासागर है उसका नाम है बच्चों प्रशांत महासागर। तो भूमि के विस्तार के लिए कोई भी जगह नहीं था, क्योंकि दोनों तरफ क्या आ गया, महासागर आ गया। अतः कोई फ्रंटियर नहीं बचा, कोई भी क्षेत्र नहीं बचा विस्तार होने के लिए, क्योंकि दोनों तरफ क्या आ गया, महासागर आ गया। इसीलिए फ्रंटियर से अभिप्राय भूमि क्षेत्र के सीमा से था। ध्यान रखना, फ्रंटियर का अर्थ होता है बच्चों भूमि क्षेत्र के सीमा से था जिसपे नियंत्रण किया जा सकता था। वही बोलना चाह रहा कि फ्रंटियर से अभिप्राय भूमि क्षेत्र के सीमा से था जिस पे क्या कर सकता है, नियंत्रण किया जा सकता था। अब हम लोग स्टार्ट करें बच्चों क्वेश्चन नंबर टेन। आपको समझने में किसी भी प्रकार का डाउट हो रहा हो कमेंट सेक्शन में उसे जरूर लिखे। क्वेश्चन नंबर नाइन में, क्वेश्चन नंबर टेन में बच्चों गिवन है इतिहास के किताबों में, ध्यान रखने इतिहास के किताबों में ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों को शामिल क्यों नहीं किया गया। उसका कारण बताना बच्चों कि जो ऑस्ट्रेलिया के जो इतिहास में मूल निवासियों के बारे में क्यों नहीं वर्णन किया गया है, इसके बारे में क्या करना है, बताना है। तो इसका आंसर ध्यान से समझना। इतिहास के किताबों में ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों को शामिल न कारण यह था कि अप्रवासी, अप्रवासी का मतलब होता है जो वहाँ के मूल निवासी नहीं थे, वो कहीं और से आए थे, उनकी भूमि पर बिना किसी समझौते पत्र पे अधिकार कर लिया था। मतलब किसी भी पत्र पे हस्ताक्षर नहीं होता, बिना हस्ताक्षर के उसके जमीन पे क्या कर लिया था, कब्जा के मूल निवासी पे। कहाँ पे बच्चों? ऑस्ट्रेलिया के जो मूल निवासी थे कहीं और से जो आए थे वहाँ के मूल निवासी के जमीन पे क्या कर लिए थे, बिना किसी समझौते से अधिकार कर लिए थे। आगे लिखा हुआ, सरकार ने हमेशा जमीन को जो किसी की नहीं है, सरकार ने हमेशा जमीन को जो किसी की नहीं है उसको क्या कहा, टेरा न्यूज। क्या बोला इसको? ऐसा जमीन जिसपे किसी का हक नहीं था उसको सरकार ने क्या बोला, तो टेरा न्यूलियस। क्या बोलियस, क्या बोला बच्चों? ऐसा जमीन जिसपे किसी का हक नहीं था सरकार ने उसे क्या कहा, तो ध्यान रखना उसे बोला टेरा न्यूलियस। मूल निवासियों की खेतों में, ध्यान रखना बच्चों, मूल निवासियों को खेतों में काम करने की परिस्थिति दासों जैसे थी। जो वहाँ के जो मूल निवासी थे, जो खेतों में जो काम करने की जो उसका परिस्थिति था किस तरीके का था, तो ध्यान रखना दासों की जैसी थी। इन परिस्थितियों में ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों को इतिहास के पुस्तकों में इन्हीं कारणों से शामिल नहीं किया। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों question number eleventh. Question number eleventh में बच्चों गिवन है, उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी यूरोपीय लोगों को व्यवहार को देखकर दुखी क्यों थे। ध्यान रखना बच्चों, उत्तरी अमेरिका के जो मूल निवासी यूरोपीय लोगों को व्यवहार को देखकर दुखी क्यों थे, तो इसके बहुत सारे कारण हैं बच्चों, बारी बारी से कारण को पढ़ते हैं। पहला कारण है, मूल निवासी यूरोपीय लोगों के साथ चीज़ों का आदान प्रदान करते थे। पहला स्टार्टिंग बच्चों दोस्ताना व्यवहार था, तो चीज़ों का क्या करते थे, आदान प्रदान हुआ करते थे। वे उनके लिए दोस्ती में दिए गए उपहार थे। बच्चों जो वहाँ के जो मूल निवासी थे दोस्त समझकर क्या करते थे, उपहार देते थे। किसको देते थे, यूरोपीय लोगों के लिए। दूसरी ओर अमीरी का सपना देखने वाले, ध्यान रखें बच्चों, वे लोग दोस्ताना समझकर सामान को देते थे उपहार के रूप में, लेकिन जो यूरोपीय लोग थे वह देखते थे क्या, अमीरी की सपना। तो वही लिखना चाह रहा, दूसरी ओर अमीरी का सपना देखने वाले यूरोपीय लोगों के लिए मछली और रोएदार खाल माल था। ध्यान रखना बच्चों, वे लोग सपना देखते थे अमीरी का, जिसके कारण से जो यूरोपीय लोग थे मछली और रोएदार खाल माल था, जिससे उन्हें मुनाफा कमाने के लिए यूरोप में बेचा करते थे। वहाँ पे बच्चों रिसोर्सेस थे, वो लोग क्या करते थे, दोस्ताना व्यवहार में देते थे और वो वे लोग क्या करते थे, उस सामान को, उस रिसोर्सेस के यूरोप में क्या करते थे, बेच देते थे। जो भी वहाँ से रिसोर्सेस मिलते थे उस रिसोर्सेस को उपहार में वहाँ से लेते थे और यूरोप में क्या करते थे, जाकर बेचते थे, जिससे वह ज़्यादा मुनाफा कमाते थे। कौन कमाते थे? यूरोपीय लोग। सामान कहाँ से लेते थे? अमेरिका से। और वहाँ अमेरिका से लेने के बाद वो अपने यूरोप में जाकर क्या करते थे, चीज़ों को बेचते थे, जिसके कारण से वह मुनाफा कमाना चाहते थे। लेकिन इनके बारे में जो अमेरिका के जो मूल निवासी थे उनको पता नहीं था, वह दोस्त समझकर उपहार के तौर में दे, देते रहते थे। दूसरा पॉइंट को बारीकी से समझना लिखा बच्चों, इन बेची जाने वाली चीज़ों का दाम पूर्ति के आधार पे साल दर साल बदलते रहते थे। मतलब इस जो वहाँ से जो सामान लेकर जाते थे, जो यूरोप में बेचते थे, उनका दाम हमेशा क्या होता था बच्चों, बढ़ते रहता था। आगे लिखा हुआ, मूल निवासी इसे समझ नहीं सकते थे। वहाँ के जो मूल निवासी थे, जो अमेरिका के जो मूल निवासी थे, इन सब चीज़ों को समझ नहीं सकते थे और उन्हें यूरोप में स्थित बाज़ारों के बारे में ज़रा भी जानकारी नहीं था। वहाँ से क्या करते थे बच्चों, मालों को लेकर जाते थे, यूरोप में बेचते थे और क्या करते थे, मुनाफा कमाते थे। और इन सब चीज़ों के बारे में जो अमेरिका के जो मूल निवासी था उनको बिल्कुल भी जानकारी नहीं था और साथ साथ वहाँ के बाज़ारों के बारे में बिल्कुल जानकारी नहीं था। चौथा पॉइंट को ध्यान समझना, यूरोपीय व्यापारी मूल निवासी के चीज़ों को बदले में कभी तो बहुत सारा सामान देते थे और कभी कुछ भी नहीं देते थे। बोलना चाह रहा जो यूरोपीय जो व्यापार थे, जो अमेरिका के जो मूल निवासी से लेते थे, तो कभी-कभी क्या करते थे, आदान प्रदान जब चीज़ों को करते थे तो कभी-कभी बहुत सारे सामान देते थे या कभी-कभी क्या करते थे, कुछ भी नहीं देते थे। यूरोपीय लोग किसको, अमेरिका के जो मूल निवासी थे उसको कुछ भी सामान नहीं देते थे। पांचवा पॉइंट को बारीकी से समझना है, मूल निवासी यूरोपीय लोगों के लालच को देखकर बहुत दुखी हुए। जब इनको पता चला जो मूल निवासी थे, जो यूरोपीय लोगों को लालच जब देखे तो बहुत ज़्यादा क्या हुआ, दुखी हुए। वही बोलना चाह रहा जो मूल निवासी, जो अमेरिका के जो मूल निवासी थे, यूरोपीय लोगों को लालच को देखकर बहुत दुखी होते थे। सिक्स पॉइंट को ध्यान से समझना है, यूरोप वासियों ने रोएदार खाल की हासिल करने के लिए, यूरोप वासियों ने रोएदार यूरोप वासियों ने रोएदार खाल की हासिल करने के लिए अनेकों जानवरों को हलाल किया। हलाल मतलब मार दिया, जिसके कारण से मूल निवासी इसे बहुत ज़्यादा डरे हुए थे। वहाँ के जो मूल निवासी थे बहुत ज़्यादा डरे हुए थे कि जानवर इन्हें इसका क्या करेंगे, बदला लेंगे। बोलना चाह रहा यूरोप वासियों ने रोएदार खाल को हासिल करने के लिए अनेक जानवरों को हलाल, हलाल का मतलब मार दिया, जिसके कारण से मूल निवासी वहाँ के बहुत ज़्यादा डरे थे। क्यों डरे थे? क्योंकि जानवर इन्हें अब इसका क्या करेंगे, बदला लेंगे। बोलना चाह रहे कि जानवर को जो ज़्यादा मारे थे तो जानवर क्या करेंगे, इसका बदला लेंगे, इसीलिए का, इसी कारण से क्या करते थे, वहाँ के जो मूल निवासी से बहुत ज़्यादा डरे हुए थे। इसी के जितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को वीडियो में डिस्कस कर दिए, इससे बाहर का क्वेश्चन नहीं आएगा, मैं इस बात का गारंटी देता हूँ। अगर बच्चों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले, और साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले, जिससे हम लोग को क्या मिलता है, मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने का मन करता है। Thank you.